हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, अपने अपने घरों में बहुत खुश होंगे, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे और खूब इंजॉय भी कर रहे होंगे। हम सब भी बिल्कुल ठीक हैं। मैं Sushma Kuhar S K Vlogs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स बताइए आप सब कैसे हो? और मैं तो हमेशा यही उम्मीद करती हूँ और परमात्मा से प्रार्थना भी करती हूँ कि आप सब बिल्कुल भले चंगे होंगे और बहुत ही ज़्यादा खुश होंगे। और यहाँ पर मेरी बड़ी जेठानी उर्मिला आई हुई है और हम दोनों गोंद के लड्डू बनाने की तैयारी कर रही हैं। और इससे पहले हमने भुने हुए चने और बेलगिरी के लड्डू बना लिए हैं। वीडियो मैंने चैनल पर अपलोड कर दी है, आप सबने अगर उसकी वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पर भुने हुए चने और बेलगिरी के लड्डू की रेसिपी की वीडियो ज़रूर देखिए। प्रॉपर रेसिपी मैंने शेयर की हुई है, बहुत ही यम्मी से लड्डू बनाए हैं, तो वीडियो को देखना बिल्कुल ना भूलें। और यहाँ पर हम गोंद के लड्डू बनाने के लिए जो सूखा नारियल होता है उसको चाकू से काट के और मिक्सी में पीस रहे हैं। इसको हम कद्दूकस भी कर सकते हैं, इसको हम कूट भी सकते हैं और मिक्सी में पीस भी सकते हैं। बाकी इन तीनों कामों में मिक्सी में पीसना ही सबसे आसान काम है। तो चाकू से मैंने इसके पहले छोटे-छोटे से पीसेज काट लिए हैं ताकि ये जल्दी से पिस जाए। और ये सुजाता की मिक्सी है तो इसमें तो चाहे कुछ भी पीस लो बहुत ही जल्दी से पिस जाता है। तो नारियल को हमने पीस लिया है और एक किलो मैंने सूखा नारियल लिया है। और गोंद में डालने के लिए 100 ग्राम काजू हैं, 100 ग्राम बादाम हैं, तो उनको भी मैंने मिक्सी में दरदरा सा पीस लिया है, क्योंकि कूटने में तो ज़्यादा टाइम लगता है और पीसने का काम जल्दी से हो जाता है। तो नारियल को भी पीस लिया है, काजू बादाम को भी पीस लिया है। तो चलिए अब इसमें डालने के लिए हमें आटा चाहिए होगा, तो उसको हम भून लेते हैं। तो फ्रेंड्स, गोंद में डालने के लिए हमें गेहूं के आटे की ज़रूरत पड़ती है। तो यहाँ पर मैंने एक केजी गेहूं का आटा लिया है और आटा ज़्यादा बारीक पिसा हुआ नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा दरदरा जैसे मोटा आटा होता है ना, ऐसा होना चाहिए। ज़्यादा बारीक वाला आटा अगर हम गोंद में डालते हैं तो गोंद के जो लड्डू बनते हैं वो खाने में इतने यम्मी नहीं लगते हैं। तो आटा थोड़ा सा मोटा होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आटे को भून लेती हूँ और आटे को हम बिल्कुल लाल होने तक भूनेंगे, ये वाइट नहीं रहना चाहिए। इसको हम बिल्कुल लाल होने तक बिल्कुल अच्छे से भून लेते हैं। और इसको मैंने पहले नहीं छाना है, जब ये बिल्कुल भुन जाएगा तब बाद में मैं इसको छान दूँगी। तो ये एक केजी आटा है, ये दो बार में भुन जाएगा, तो मैं इसको भून लेती हूँ।
तो फ्रेंड्स, आटे को भून के और मैंने छान दिया है। अब इसी कढ़ाई में ताल मखाने भी भून लेते हैं। तो ये सब्जी वाला थोड़ा सा बड़ा चम्मच है, ये दो चम्मच भर के मैंने घी डाल दिया था। घी जब बिल्कुल अच्छे से गर्म हो गया तब 250 ग्राम ताल मखाने हैं, सारे मैंने एक साथ ही इसमें डाल दिए थे। और अब ये जो मेरा चम्मच है इसी की सहायता से मैं इनको ऊपर नीचे पलट दूंगी तो ये बिल्कुल अच्छे से सिक जाएंगे, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा नमी होती है। और जब हम इनको इस तरह से ऊपर नीचे पलटते रहेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से सिक जाएंगे और एकदम से करारे हो जाएंगे। तो इनको मैंने ऊपर नीचे पलटते हुए सेक लिया है। अब मैं इनको पीस लेती हूँ, क्योंकि ये गरम-गरम जल्दी से पिस जाते हैं और अगर ये एक बार फिर से ठंडे हो गए तो फिर से पीसने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आएगी। तो इनको तो जैसे ही ये सिक जाएं, भुन जाएं, तो साथ के साथ मिक्सी के जार में डाल के इनको पीस लेना है। अगर आप इनको कूटना चाहो तो कूट सकती हैं। तो अभी थोड़े-थोड़े से डाल के और मैं इनको चार से पाँच बार में ऐसे ही सारे पीस लेती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, अब गोंद के लड्डू बना लेते हैं। सारी चीज़ें तैयार कर ली हैं। एक केजी गेहूं का आटा लिया था, उसको भून के और आप देख सकते हैं मैंने टब में छान दिया है। ढाई किलो मैंने इसमें खांड डाली है, एक केजी नारियल जिसको मैंने मिक्सी में पीस लिया था, और 250 ग्राम ताल मखाना है और लगभग 100 ग्राम काजू, 100 ग्राम बादाम, सब चीज़ें मिक्स मैंने कर ली हैं और ये सारा सामान मैंने ये इसमें डाल दिया है। तो ये सारी चीज़ें तो हो गई हैं। अब हम घी में गोंद को भून लेते हैं, क्योंकि गोंद को हम तभी भूनते हैं जब ये हमारी सारी चीज़ें तैयार होती हैं और तैयार करके और फिर हम गोंद को भूनना शुरू करते हैं, क्योंकि उसको गरम-गरम इसमें डालेंगे और साथ के साथ उसको फोड़ना होता है। अगर गोंद ज़रा सा ठंडा हो जाता है तो वो फिर फूटता नहीं है, बहुत ही टाइट हो जाता है और खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो ये सारा सामान तैयार हो गया है। एक के जी गेहूँ का आटा, एक के जी नारियल, आप उसको कट भी सकती हैं, मिक्सी अच्छी हो तो उसमें पीस सकते हैं। ताल मखाना था उसको भी मिक्सी में पीस दिया, काजू बादाम को पीस दिया, तो सारी चीज़ें तैयार हो गई हैं। तो चलिए अब गोंद को भून लेते हैं। कैसे भूनते हैं वो भी आपको दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड्स, गोंद के लिए मैंने घी गरम कर लिया है और इसमें इस टाइम मैंने लगभग तीन पाव घी डाला है। बाकी की जो अगर इसमें कमी होगी तो बाद में मैं गरम करके डाल दूँगी। और इसमें हम गोंद तब डालते हैं जब घी बिल्कुल अच्छे से खोल जाता है, जैसे हम पकौड़ियाँ तलते हैं, घी इतना गर्म होना चाहिए। अगर ठंडे घी में इसको गोंद को डाल दिया तो वो नीचे जम जाएगा और फिर ऊपर नहीं आएगा और वो बिल्कुल भी उसको चबा भी नहीं पाओगे, इतना टाइट हो जाएगा। तो जब गोंद को भूनना हो तो घी को पहले बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है, जैसे पकौड़ियाँ तलते हैं ऐसे खोलता हुआ घी होना चाहिए। तो इस टाइम ये लगभग मेरा जो घी है गर्म हो चुका है, एकदम से खोल गया है। तो ये मेरा 250 ग्राम का पैकेट है, तो इसमें मैं सारा गोंद नहीं डालूँगी क्योंकि जब हम इसको घी में डालते हैं तो ये एकदम से फूल जाता है, कढ़ाई भर जाती है। तो मैं इसको दो से तीन बार करके इसमें डालूँगी और साथ के साथ जैसे यहाँ पे मेरी जेठानी को बिठाया हुआ है तो किसी और को बिठा लीजिए ताकि आप जब उसमें इसको निकालो तो साथ के साथ उसको कोई फोड़ने वाला हो, नहीं तो वो एकदम से ऐसा हो जाएगा बाद में कि फूटेगा नहीं और मोटी मोटी उसकी डलियाँ ऐसे ही रह जाएँगी। तो कोई भी आप लुटिया वगैरह ले लीजिए या कुछ भी ले लीजिए जिससे आपको फोड़ना हो तो उसको साथ में रखिएगा। तो चलिए अब इसको इसमें डालते हैं और इसको उबाल लेते हैं। तो 250 ग्राम है, साथ के साथ थोड़ा थोड़ा डालते रहेंगे और ये ऊपर आ जाता है तुरंत उसमें खोलते हुए घी में। और इधर मैं इनको एक लोटा निकाल के दे देती हूँ, ये ले इस तरह फोड़ दिए। और ये देखिए गोंद हमारा जब घी एकदम से उबला हुआ होता है ना तो तुरंत ही ऊपर आ जाता है। और कभी-कभी गोंद होता है अगर घटिया क्वालिटी का होता है ना, इसमें भी क्वालिटी होती है, गोंद अच्छा नहीं होता है या उसमें नमी होती है तो उसको भी फूलने में टाइम लग जाता है और फिर वो भी खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो एक तो जब आप गोंद लें तो थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी का ले लीजिएगा और दूसरा अगर उसमें नमी हो तो धूप में सुखा लीजिएगा। ये तो पैकेट बंद थे तो इसके लिए कोई ऐसी वो नहीं है। तो ये देखिए इसको अब मैं घी में से निकाल देती हूँ और साथ के साथ जो इसकी सामग्री बाकी की हमने तैयार की है उसमें मैं डाल दूँगी और आपको दिखा भी देती हूँ कि इसको फोड़ना कैसे है। अब जैसे मैंने ये एक बार का भून लिया है, ऐसे ही करके मैं ये आधा किलो गोंद है इसको चार पाँच में सारा मैं भून लेती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये घी में भुना हुआ गोंद है और बाकी की सामग्री इसमें डाली हुई है। इसको इस तरह से इसमें डाल देंगे और इसको जल्दी जल्दी से जो इसमें बूरा है, आटा है, जो भी इसमें सामान डाला है उसमें इस तरह से फोड़ देंगे। तो ये गरम गरम है, जल्दी से फूट जाएगा। ठंडा होने पर थोड़ी सी दिक्कत होती है, फिर तो ये फूटता ही नहीं है, ऐसे कैसे रह जाता है। तो जल्दी जल्दी से इस तरह से आप इसको फोड़ लीजिए। तो फ्रेंड्स अब इसमें सारा गोंद डाल दिया है और लास्ट वाला तो जो घी था उसके साथ में बचा हुआ था वो भी इसी में डाल दिया है। और अब इसमें मैं जितने घी की इसमें ज़रूरत है कि इसके लड्डू अच्छे से बंध जाएं इतना घी गरम करके और इसमें डाल देंगे और फिर बनाएंगे इसके लड्डू। तो मैं अभी इसके लिए एक्स्ट्रा घी गरम कर लेती हूँ।
तो फ्रेंड्स सारे गोंद को फोड़ दिया है और एक आध डली तो इसमें बच जाती है तो कोई बात नहीं है, लेकिन जब ये गरम गरम होता है तो इस तरह से जल्दी से फूट जाता है। और अब मैं इसमें घी गरम करके और डाल देती हूँ। और वैसे नाप तोल के तो घी मैं किसी भी चीज़ में नहीं डालती हूँ, क्योंकि एक साथ ही घी आता है। आइडिया करके डाल देती हूँ कि लड्डू बनाने के लिए इसमें कितने घी की ज़रूरत है। तो थोड़ा थोड़ा करके और गरम करके डाल के इसमें साथ के साथ मिक्स करके देख लेंगे कि लड्डू बनाने के लिए कितने घी की ज़रूरत है, क्योंकि ना तो घी कम होगा तब लड्डू बनेंगे और अगर घी ज़्यादा हो जाएगा तो भी लड्डू नहीं बनेंगे। तो मिक्स करके इसको देखते रहेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसमें दोबारा से घी डाल दिया है और लगभग इसमें डेढ़ पौने दो किलो घी तो डल ही गया है इसके अंदर। तो इसमें लगभग पौने दो के जी घी इसमें डाल दिया है। अब इसको मिक्स करके देख लेंगे। मेरे हिसाब से तो लड्डू इसके बिल्कुल अच्छे से बन जाएंगे। अगर कुछ कमी लगेगी तो फिर दोबारा से इसमें थोड़ा सा घी मिक्स कर देंगे। तो अगर आपको लड्डू बनाने हैं तो घी थोड़ा सा ज़्यादा डालना होता है, अगर लड्डू नहीं बनाने होते हैं तो घी कम भी डाल सकते हैं, वो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा। तो एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और फिर इसके लड्डू बनाएंगे। तो फ्रेंड्स घी पड़ गया है इसमें कम, क्योंकि पौने दो किलो पहले डाला था और लगभग ढाई सौ ग्राम होगा, थोड़ा बहुत ज़्यादा ही होगा ढाई सौ ग्राम से, क्योंकि मैंने तोल के तो नहीं डाला है, बस ऐसे ही डाल दिया है। तो ढाई सौ ग्राम से ऊपर ही होगा, तो दो किलो से ऊपर ऊपर इसमें घी डाल दिया है, क्योंकि लड्डू बनाने हैं, ऐसे ही रखना होता तो घी कम भी चल जाता, लेकिन लड्डू बनाने के लिए तो घी थोड़ा सा ज़्यादा डालना पड़ता है। तो अब ये है कि इसके लड्डू अच्छे से बन जाएंगे। तो फ्रेंड्स गोंद के लड्डू बनाने के लिए तैयार हो गए हैं और हमारी प्यारी सी पोती रिया भी आ गई है। सबको मामाम कर दो, मामाम करियो। हाँ लो जी, हमारी पोती आप सबको मामाम कर रही है। हाँ बहुत खुश हो रही है। और आप सब आ जाइए, लड्डू बनाने लग गए हैं, लड्डू खा लीजिए। और एक बार घी डाला वो भी कम पड़ गया था, दोबारा से डाला है वो भी कम था, अब तीसरी बार थोड़ा सा और डाला है। तो अब इसके लड्डू बिल्कुल अच्छे से बन रहे हैं और थोड़े से ठंडे हो जाएंगे ना तब ये टाइट हो जाएंगे। तो ये लीजिए लड्डू खा लीजिए। और ऐसे करके अब सारे लड्डू बना लेती हूँ, फिर आप सबको दिखा दूँगी कि कितने लड्डू बनाए हैं। कुछ छोटे बनाएंगे, कुछ थोड़े से बड़े बनाएंगे। रिया लड्डू बना लें?
लो जी, लड्डू तो हमने बना के तैयार कर लिए हैं और ये देखिए इतना बड़ा ड्रम भर गया है, सेहत का खजाना तैयार हो गया है। तो आप सब भी इस तरह से यम्मी से लड्डू बनाइए और सर्दियों में खाइए। गोंद के लड्डू, भुने हुए चने के लड्डू सब तैयार हो गए हैं और महीना भर आराम से खा सकते हैं। और वैसे तो ये दो तीन महीने भी ख़राब नहीं होते हैं क्योंकि देसी घी की बनी हुई चीज़ें हैं जो कि ख़राब नहीं होती हैं और स्वास्थ्य के लिए अच्छी होती हैं। और हमारी रिया तो मथाई मथाई कर रही है लेकिन खाती बिल्कुल भी नहीं है। पूछो कि क्या है ये, क्या है ये? मिठाई हैं, मिठाई है, लेकिन रिया को खानी है नहीं। आप सब आइए और मीठे मीठे लड्डू खा लीजिए। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिए। तो आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राधा स्वामी, राधे राधे, बाय बाय जी। चलते हैं, मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में।